अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। तो आज मैं बनाने वाली हूँ Goanty Style Butter Chicken. ये नाम सुन के आप लोगों को कुछ अजब लग रहा रहेगा, मगर हम लोग गए थे जब अभी घूमने के लिए, कहाँ गए थे आसिफ?
नोनावाला विला पर।
नोना वाला विला पर। तो उधर पे उन लोगों ने ये बनाए थे और मुझे बहुत ही अच्छा लगा। तो मैंने सोची चलिए मैं भी आप लोगों के साथ में ये वाली रेसिपी शेयर करती हूँ। और इसी के साथ में मैंने गर्मा गर्म से फुलके भी बनाए थे। फुलके बनाना कैसे कैसे बनाना है अगर आपको देखना है तो मेरे चैनल पे मौजूद है। और गाइस सही बोलूँ तो इतना अच्छा लगा था, इतना टेस्टी लगा था कि पूछो मैं, ज़बरदस्त। इसमें मैंने थोड़ा सा अपना स्टाइल भी डाली हूँ, तो आप लोग थोड़ा मेरा स्टाइल डालकर बनाएंगे ना तो आपको ज़बरदस्त लगेगा। इसके साथ में स्टीम राइस बनाना, कांदा, नींबू, प्याज और सलाद के साथ में इसे खाना। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर मैंने ली हूँ एक किलो चिकन। चिकन को मैंने अच्छी तरह से साफ़ करके अच्छी तरह से धो ली हूँ और इसके मैंने छोटे छोटे से पीस रखी थी। जैसे कि उन लोगों ने भी जो पीस रखे थे वो छोटे रखे थे। तो उन्हें इसमें फ़ोटो रखा है उन लोगों का? नहीं रखा है ना, देख सकते हैं।
नहीं, आप वो वीडियो में जाके देख सकते हैं।
चलिए जो हमारा ब्लॉग वाला था, तो चलिए अभी इसके अंदर मैं डाल दूंगी सबसे पहले तंदूरी मसाला दो चम्मच, इसी के साथ में आधा चम्मच फूड कलर ऐड करूँगी। अगर आपको पसंद है तो डालिए, ना तो स्किप कर दीजिए। उसी के साथ में इसमें डालूंगी एक चौथाई में नमक। नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से डालना। एक चम्मच भर के अदरक लहसुन का पेस्ट भी हम ऐड कर देंगे। और इसी के साथ में मैं डाल दूंगी आधा वाटी दही। ये डब्बा जो है दस रुपये का मिलता है, वो भी आप यूज़ कर सकते हैं। बहुत बार मैंने आप लोगों को बता दी। इसी के साथ में आधे नींबू का रस हम इसमें डाल देंगे। हाथों की मदद से इसकी बीज निकाल कर फेंक देंगे। तो चलिए अभी हम क्या करेंगे, इसे हम खूब अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। एकदम अच्छे से मिक्स करना है और इसे कम से कम आधे से एक घंटे के लिए हम मैरिनेट करने के लिए रख देंगे। गाइस उन लोगों ने जब ये बनाए थे तो मैंने वहाँ पर ये रेसिपी को देखी थी, तो मुझे ऐसा लगा कि मुझे देखने पर ही समझ में आ गया था कि ये बहुत अच्छा है। और खाने के बाद में तो आपको पता है कि आपा जो रेसिपी खा लेते हो तो उसका टेस्ट उनके दिमाग में भी उतर जाता है ना आसिफ?
हाँ।
तो चलिए वो मैरिनेट हुए तक एक मसाला बनाकर रेडी कर लेंगे। तो यहाँ पर मैंने ली हूँ एक दो मीडियम साइज़ की प्याज, उसी की जारी मोटी कटिंग करके, उसी के साथ में तीन मीडियम साइज़ के टमाटर ली हूँ मैंने ज़्यादा मोटा कटिंग करके। इसी के साथ में मैं इसमें डालूंगी कुछ साबुत अक्खे गरम मसाले, यानी तीन से चार से पाँच लौंग, थोड़ी दालचीनी, थोड़ी काली मिरी, थोड़ी सी बादाम फूल, थोड़ा सा जेवंत्री और थोड़ी सी ये चक्री फूल है ना, जायफल। जायफल भी मैंने थोड़ा सा ली हूँ। जैसे कि साबुत अक्खे गरम मसाले सारे ले लेना गाइस, साबुत अक्खे गरम मसाले तो आप लोगों को पता है। उसी के साथ में मैंने ली हूँ यहाँ से दस से बारह काजू और चार से पाँच हरी मिर्ची ली हूँ। कश्मीरी लाल मिर्ची ले ली हूँ मैंने यहाँ पे, ये सूखी वाली कश्मीरी लाल मिर्ची है, अगर आपके पास में है तो डालिए, नहीं तो कश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर भी आप यूज़ कर सकते हैं ना। तो चार से पाँच मैंने कश्मीरी लाल मिर्ची ले ली हूँ। उसी के साथ में मैं इसे डाल दूँगी मिक्सर के जार में और थोड़ा सा पानी डाल के ना इसका एक फाइन पेस्ट बना के ले लूँगी। चलिए थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे। जैसे कि गरम मसालों के बारे में बोल रही थी तो साबुत के गरम मसाले आप लोगों के समझ में नहीं आएंगे तो मुझे कमेंट कर देना, मैं ज़रूर आप लोगों को ऑफिस से बता दूंगी। एक मुट्ठी इसमें हम ऐड कर देंगे हरा धनिया और इसे पीस के एक फाइन पेस्ट बना कर ले लेंगे। उसके बाद में इसे रख देंगे साइड में। तो यहाँ पर एक पैन में मैंने डाली हूँ कम से कम चार से पाँच चम्मच ऑयल। ऑयल जैसी अच्छी तरह से गर्म हो जाएगा ना तो इसके अंदर मैं ऐड करने वाली हूँ एक चम्मच अमूल बटर। अगर है तो डालिए, नहीं तो स्किप कीजिए, मगर अमूल बटर डालने से ना गाइस बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। जैसे कि ये बटर चिकन है तो कुछ सिंपल तरीके से मैं बटर चिकन बनाना बता रही हूँ। अभी इसके अंदर हम क्या करेंगे, जो चिकन के पीस थे वो सारे डालकर हम इसे थोड़ा सा शैलो फ्राई कर लेंगे, यानी हम इसे तंदूरी के जैसा बना लेंगे, है ना।
हाँ।
और तंदूरी मसाला मैंने यूज़ की थी एवरेस्ट का, है ना।
हाँ।
एवरेस्ट का मसाला। मेरी रेसिपी इतनी सिंपल होती है ना गाइस कि आपको आसानी से कोई भी दुकान में सारे मसाले मिल जाएंगे और आपके घर में भी वो मसाले मौजूद रहेंगे। यहाँ पे देखिए मैंने इसे अच्छी तरह से पका ली, इसके अंदर कम से कम चार से पाँच मिनट तक का इसका सारा पानी भी सूख गया और इसे मैंने अच्छी तरह से सुखा ली और इसके अंदर ऐसा दिख रहा है जैसे कि हमने इसे तंदूरी का तंदूर में किए हैं।
तंदूर में की है, बराबर।
हाँ चलिए, है ना। अभी इसके अंदर जो ऑयल है वो ऑयल भी इसी में रहने देंगे और इसे चिकन को भी हम इसी में रहने देंगे। इसे एक बहुत ही अच्छा कोयले का वाफ देंगे। कोयले का वाफ देना बहुत ही ज़रूरी है गाइस, इसी से आपको एकदम बहुत ही बटर चिकन का मज़ा आएगा, तंदूर का फ्लेवर आएगा।
और तंदूर का फ्लेवर आएगा।
अभी इसके अंदर एक वाटी रख देंगे और गरम गरम कोयला हम इसके ऊपर रख देंगे। कोयला आसानी से आप गैस के ऊपर इसे गरम कर सकते हैं। उसके ऊपर थोड़ा सा ऑयल डालेंगे और इसे ढककर हम रख देंगे एक साइड में। तो चलिए अभी ग्रेवी बना लेते हैं। एक कढ़ाई में मैंने चार चम्मच तेल ली हूँ। तेल जैसी गर्म हो जाएगा तो एक चम्मच भर के मैं इसके अंदर अमूल बटर ऐड कर दूंगी। तीन से चार तेज पत्ते हम डाल देंगे और तीन से चार हम दालचीनी के टुकड़े ऐड कर देंगे। माशाअल्लाह ज़बरदस्त। अभी इसे हम थोड़ा सा फ्राई करेंगे, सिर्फ एक मिनट, ज़्यादा टाइम नहीं, जलाना बिल्कुल भी नहीं है। इसी के साथ में हम इसमें जो मसाला पीस के रखे थे ना, ये देखिए ये मसाला एकदम मस्त, कलर देखिए कितना अच्छा आया और मेरी ग्रेवी का भी कलर उतना ही बेहतरीन आएगा। ये मसाला हम इसके अंदर ऐड कर देंगे, थोड़ा पानी डालेंगे, पानी डाल के हम खंगाल के भी इस वाटी को, वाटी का पानी इसके अंदर ऐड कर देंगे, है ना आसिफ?
हाँ।
और जैसे कि गाइज मैंने ये रेसिपी कहाँ पे खाई हूँ तो अगर आपको देखना है तो मेरे ब्लॉग वाले चैनल पे मौजूद है, अफरोज़ रेसिपी ब्लॉग पे जाकर आप देख सकते हैं कि मैं गई थी नोना वाला, वहाँ पे जो विला में रुकी थी तो वहाँ पे खाई थी। तो चलिए एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच नमक, कश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर एक चम्मच और आधा चम्मच हम हल्दी पाउडर इसमें ऐड कर देंगे। बराबर बोली ना सिर्फ मैंने।
एकदम बराबर।
चलिए मम्मी, और इसी के अंदर मैं इसमें ऐड कर दूंगी अदरक लहसुन का पेस्ट। ओ हो हो हो। तो चलिए मैं एक और आधा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डाल रही हूँ। मुझे अदरक लहसुन का पेस्ट बनाने टाइम में नहीं मिला तो मैंने रेडीमेड लेके आके वो यूज़ कर रही हूँ। रेडीमेड भी कभी कभी यूज़ कर लेना चाहिए, है ना आसिफ?
हाँ।
हम्म। हाँ, सब दम लग रहा है ना, गर्मी बहुत पड़ रही है गाइस, इतनी गर्मी पड़ रही है क्या पूछो मत। और मैं जाने वाली हूँ पच्चीस तारीख को अजमेर ख्वाजा जी की छठी में।
हाँ।
ये टाइम पे छठी में मुझे ख्वाजा जी ने बुला लिए, है ना आसिफ?
हाँ।
तो चलिए अब मैंने क्या की, तीन से चार मिनट तक का मसाले को खूब अच्छी तरह से मैंने भून ली। भूनने के बाद में जब तक का भूनी के इसके अंदर तेल अच्छी तरह से छूट जाना चाहिए। यहाँ पे देखिए कितनी अच्छी इसकी तरी छूटी हुई है, कितना अच्छा इसका तेल छूटा हुआ है। अभी हम क्या करेंगे, ये जो चिकन को हमने रखे थे जो फ्राई करके, यानी शैलो फ्राई करके तंदूरी के जैसा बना के लग रहा है ना, अब वो सारा इसके अंदर डाल देंगे। इसके अंदर जो थोड़ा सा ऑयल था उसी के साथ में मैं इसे इसी के अंदर ऐड कर दी, है ना। और वो जो कोयले की वाटी थी उसे हम निकाल देंगे, उसे हमें इसमें ऐड नहीं करना है। और मस्त एकदम इसे अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और कम से कम हम इसे 10 से 15 मिनट तक का पका लेंगे। अगर आपको थोड़ा ग्रेवी आपकी घट लग रही है तो थोड़ा सा हल्का सा आधा गिलास पानी डाल देना। अगर आपको थो जैसे कि आपको कितना आपको पतला चाहिए या घट चाहिए वो अपने हिसाब से आप ये ग्रेवी को रख सकते हैं, है ना।
हाँ। बराबर।
नमक चख लेना और उसके बाद में मैं इसमें ऐड कर दूंगी अमूल फ्रेश क्रीम। तो मैंने ली थी कम से कम तीन चम्मच भर के अमूल फ्रेश क्रीम, उसे मैंने अच्छी तरह से फेंट ली, फेंट के मैंने इसके अंदर ऐड कर दी। कैसा लग रहा है आपकी आपा जब बोलती है तो आपको कितना मज़ा आता है सुनने के लिए, मुझे ज़रा कमेंट में ज़रूर बताना। अब सारी चीज़ें डालने के बाद में हम इसके अंदर आता है सोने पे सुहागा। अब बटर के बगैर तो चिकन बटर बनेगा ही नहीं, Butter chicken, अरे चिकन बटर।
Butter chicken.
<laughs> तो चलिए अभी मैंने इसमें दो चम्मच भर के अमूल बटर ऐड कर दी। अमूल बटर की जगह पे आप कौन सा भी ब्रांड का या कौन से भी कंपनी का बटर यूज़ कर सकते हैं। चलिए थोड़ा सा हरा धनिया बारीक बारीक कटिंग करके डाल देंगे और इसे पका ली मैंने अच्छी तरह से। गैस को बंद करेंगे और इसे गर्मा गर्म सर्व करेंगे। किसके साथ में? फुलके के साथ में। उन लोगों ने हमें फुलके ही बना के दिए थे, उसी के साथ में उन लोगों ने चावल की रोटी भी दिए थे हम लोगों को बना के। और इसके साथ में उन लोगों ने ये बना, एक जो राइस बनाए थे ना, वो बिरयानी राइस था, मगर बहुत टेस्टी लग रहा था।
हाँ।
अभी तक मेरे मुंह से वो स्वाद नहीं जा रहा है। मगर गाइस अभी मैं चालू हो गई है मेरी डाइट फिर से।
अभी मैं डाइट करना स्टार्ट की हूँ। मैंने अपना वेट कितना कम की सिर्फ चार दिन में?
One point nine K G.
1.9 KG मैंने चार दिन में अपना वेट कम की हूँ। गाइस अगर आपको मेरे देखना है कि अफरोज़ आपा की वेट की जर्नी कैसी होती है, वो खुद से घर में कैसे वेट कम करते तो मुझे कमेंट करना, मैं अपने ब्लॉग वाले चैनल पे ज़रूर बताऊंगी। यहाँ पे देखिए, यहाँ पर मैंने एक साइड में फिर से थोड़ा कोयला गरम करके ऐसे ही साइड में डाल दी थी कि और अच्छा टेस्ट आए। माशाअल्लाह मस्त एकदम इसे मिक्स कर देती हूँ मैं। देख के ही मुंह में पानी आ रहा है कि नहीं आ रहा आसिफ, है ना?
आ रहा है ना।
और इसे मैं अभी सर्व करूँगी। गाइस अगर आप लोगों को गाउटी स्टाइल में कोई भी रेसिपी देखनी है तो मुझे ज़रूर कमेंट करना, तो मैं आप लोगों के लिए ज़रूर बनाऊंगी। और इंशाअल्लाह आपको मैं बहुत ही जल्द बताने वाली हूँ मालवनी मसाला और कांदा लहसुन मसाला कैसे बनाया जाता है। मगर मैं वो मसाला घर में बनाना नहीं बताऊंगी। मैं मसाले तो आपको बता दूंगी, मगर उससे आपको चक्की पे लेके जाके पिसवाना पड़ता है। मसाले पीसने की एक चक्की होती है अलग से, वो भी मैं आपको बता दूंगी। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे हमारी रेसिपी पूरी तरह से कंप्लीट हो चुकी है। गाइस इस तरह की अच्छी अच्छी रेसिपी की वीडियो देखने के लिए मेरे यूट्यूब चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। और गाउटी खाने खाना किस किस को पसंद है मुझे कमेंट में ज़रूर बताइए, है ना आसिफ?
हाँ बराबर।
तो चलिए फिर मिलती हूँ एक अच्छी सी रेसिपी के साथ में। आ जाओ आप लोग भी खाने के लिए।